नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिवराज से नार्कोटिक्स कंट्रोल व्यूरो यानि NCB ने मुंबई में ड्रक्स पार्टी के दोरान एक बड़ी कारवाई की है NCB की टीम ने शनवार को मुंबई से गोवा जा रहा है एक शिप में चल रही ड्रक्स पार्टी पर छापा मारा है बताय जा रहा है कि इस कारवाई में NCB की टीम ने कम से कम 10 लोगों को हिरासत में लिया है इसमें एक बड़े एक्टर का बेटा भी शामिल है इसके अलाबाद चापे मारी के बाद बड़ी मात्रा में कोकीन, हशीस, एमडी जैसे ड्रक्स को भी बरामत किया गया है दरसल NCB को मुंबई से गोवा जाने वाले एक शिप में ड्रक्स पार्टी होने की खबर मिली थी जिसके बाद NCB ने इस ऑपरेशन को अन्याम दिया, बताया जा रहा है कि NCB की ये चापा मार कारवाई 7 घंटे से अधिक समय तक जारी रही जिस सिप परचापा मारा गया है वो मुंबई से गोवा जा रही थी, इस पर कई हाई प्रोफाईल और सेलवर्टी भी मौजूद थे मीडिया रिपोर्स के मुताविक NCB के जॉर्नल डारेक्टर समीर बान खेडे ने इस ऑपरेशन को अन्याम दिया है वो अपने टीम के साथ यात्री बनकर शिप पर सवार हुए, जैसे ही क्रूज समुंदर में पहुंच आए ड्रक्स पार्टी शुरू हो गई पार्टी में बड़े स्तर पर ड्रक्स का सेवन होता देखा गया, बस उसी बक से NCB की टीम भी एक्षन में आ गए और उन्होंने अपना सीक्रेट ओपरेशन शुरू कर दिया आप क्योंकि टीम यात्री बन गई थी, ऐसे में किसी को भी उस कारवाई की भनक तक नहीं लगी, तमाम आरोपियों को रंगे हाथों पकड़ने में मदद मिली NCB सुत्रों ने बताया कि रेट में शामिल तमाम NCB करमचारी और अधिकारियों के फॉन बंद करवा दिये गए थे, उन्हें रेट खत्म होने तक अपने फॉन बंद रखने को कहा गया हाला कि अभी ये कन्फर्म नहीं है कि हिरासत में लिए गए बॉलिवुड एक्टर के बेटे ने ड्रक्स का सेवन किया था या नहीं कुरूज को बापस मुंबई लाया गया है, हिरासत में लिए गए सभी आरोपियों को रविवार को पूर्ट में पेश किया जाएगा कुरूज बर सवार सभी लोगों का डोप टैस्ट किया आ जा सकता है इस ख़बर में फ्लाल इतना ही, तमाम अपडेट के लिए बने रहे, बने इंडिया हिंदी के साथ